Hey guys welcome back to my world और आज हम बनाएँगे dal khichdi with mix vegetable. तो आप देख सकते हैं मैंने मूंग की दाल ली हुई है और चावल लिए हुए हैं और चावल भी बहुत सारे टाइप के होते हैं। मैंने इस तरीके के मोटे चावल लिए हैं क्योंकि मुझे ऐसे ही पसंद है। ठीक है तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहले हमें क्या करना है आ, मैंने एक पतीला लिया है उसमें आप सनफ्लावर ऑयल डाल रही हूँ और चावल आ, मतलब आ, एकदम अच्छा बने ज़्यादा सूखा ना बने खिचड़ी इसलिए मैंने तीन टेबल स्पून लिया था ऑयल। फिर मैंने उसमें जीरा और सरसों डाला। फिर मैंने उसमें आप देख सकते हैं प्याज और लहसुन डाला है और इन्हें अच्छे तरीके से ब्राउन होने तक हमें इसी तरीके से हिलाते जाना है। ठीक है, फिर उसके बाद हमें क्या करना है, उसके बाद जो है हमें जो मूंगफली होती है वो भी इसी के साथ डालना है। मतलब मूंगफली भी अच्छे तरीके से भून जाए इसमें ही इन प्याज और लहसुन के साथ, वो भी फटाक से हो जाएगा। ठीक है, फिर उसके बाद जो है हम एक एक करके बाकी के जो इंग्रेडिएंट्स वो ऐड करते जाएँगे। जैसे कि अब हम क्या करेंगे, वेजिटेबल्स डालेंगे, जैसे कि मटर हो गया, फिर उसमें मैंने पोटैटो और टमाटर डाला है। इनको भी अच्छे तरीके से इसी तरीके से मैं दो मिनट तक पकाते जाऊंगी। फिर उसके बाद हम मसाले ऐड करेंगे, जैसे कि आपको जो भी डालना है वो आप डाल सकते हैं। मैंने इतने सारे लिए हैं, जैसे कि मैंने नमक, हल्दी, लाल मिर्च पाउडर, गरम मसाला भी था और मटन मसाला भी था और कौन सा ब्लैक मसाला और खड़ा मसाला था वो भी लिया। मैंने सारे के सारे मसाले इसमें डाल दिए, एकदम कम डाले हैं, ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा ही डालना है। ठीक है, उसके बाद मैं कुछ भी नहीं डालती हूँ। इसका अब होने के बाद हम क्या करेंगे, हमने जो दाल और चावल दिए थे उन्हें अच्छे से धोकर हमें फिर से इसमें इस तरीके से डाल देना है और फिर इन्हें भी हिलाते जाना है। इसके बाद जो है हमें हिलाने के बाद हमने इसमें पानी डालना है। पानी भी हमें देखकर कि कितना ज़्यादा ना हो या फिर कम भी ना हो। ठीक है, इस तरीके से करने के बाद इसे फिर से अच्छे तरीके से घुमाने के बाद हमें इसे पकने के लिए छोड़ देना है और ये अपने आप बाद में ढकने के बाद ये पक जाएगा। तो हमारी जो खिचड़ी है वो रेडी है, एकदम स्वादिष्ट। तो अब मैं जो खिचड़ी है वो अचार के साथ खा रही हूँ। ज़्यादा गली हुई नहीं खाते हमारे घर के लोग, इसलिए ज़्यादा गली हुई नहीं बनाया है, इसी तरीके से बनाया है और इसका स्वाद भी बहुत ही लाजवाब था। ठीक है, और आप देख सकते हैं इस तरीके से जो है Mix Vegetables की खिचड़ी खानी चाहिए, जो कि हमारे लिए बहुत ही अच्छी होती है, ये आप सभी को पता ही है। तो इसी तरीके से अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें, शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और आने वाले ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Thanks for watching, bye bye.